हरे कृष्णा राधे राधे वल्कम बैक टू माई चैनल तो आज मैं आप लोगों के साथ शेर कर रही हूँ कि मैं गोवर्दन किस तरह से बनाती हूँ तो सबसे पहले मैं चोग के साथ ड्रो कर लेती हूँ जिससे कि बहुत इजी हो जाता है बनाना और उसके बाद जैसे आएं से फिल कर लेंगे अच्छे से अमस्कों इसको पूरे ऑई इसको फिल कर लेंगे तो अगर आप लोग भी नेक्स टाइम इसमीनताना चाहते हो फिल कर ली जिएगा इसे बहुत इसे draw कर लेते हैं तो बहुत इसली ही बन जाता है और फीर्स को सिरो वह में फिल करने दो आ पिल करने जाने के लिए आप लॉक्त करने के लिए आप रंगोली के कलर का यूझ कर सके और गुलार का यूझ कर सकते तो देखे जितना जितना ये बनता जा रहा है मैं आपके साथ चोटी-चोटी से क्लिप्स आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूं अगर आप लोगों को ये मेरी वیडियो अच्छे लगे तो प्लिस चैनल को सबस्क्राइब जूरू कर लिजएगा वीडियो को लाइक कर दीजएगा तो अभी हम इसकी साइड्स की जो ये लाइन है इसको हम फिल कर रहे हैं ये जो हमने आउट लाइन की है इसको फिल कर रहे हैं तो इसको फिल मैंने और मेरी दादी ने मिलकर किया है उन्होंने मेरी हैल्प की है इसमें और देखिए यहां पर एक गूजरी और एक मतलब एक लेड़ी और एक जैंट्स बनाया है जो की मेरी दादी नहीं बनाया है और यह देखिए हमने बिल्कुल अच्छे से इसको बना दिया है अब हम इसके ओपर कलर करना शुरू करेंगे तो मैं यलो, मजेंटा और ग्रीन कलर का यूज़ कर रही हूँ और मैं गुलाल का यूज़ कर रही हूँ यहां पर और देखिए मैंने न जो एरिंग्स होते हैं क्रिशन जी के यह मैंने अलग से पहले से बना लिये हैं इस तरह से जो कि मैं लगा दूंगी क्रिशन जी को और यह मैंने तिलक बना रखा हैं यह मैंने अब भी बनाया यह मिर पास पहले नहीं था और ये मैंने आईज बनाई हुई है, साथ ही साथ लिप्स भी बनाई हुई है तो आईज और लिप्स तो आप लोगों ने मेरी लास्ट जो मैंने गोवर्दन जी की वीडियो डाली थे उसमें भी देखे होंगे तो देखिए इस बार मैंने क्रिशन जी के लिए अलग से पगड़ी भी बनाई है और इसको न मैं लगाने के बाद डेकोरेट कर दूँगी जो भी कुछ मुझे इस पर लगाना होगा और एक ही ये बड़ा सा मोर्पंक लिया है जिसमें की चोटे-चोटे बहुत सारे मोर्पंक है तो इस तरह से मैं पगड़ी के नीचे लगा दूँगी इसको और इसको आप जो नॉर्मल जैपुरी दुपटा आता है आप उससे भी बना सकते हो और यहाँ पर देखिए इन दोनों के ओपर भी हमने दुपटे उढ़ा दिये हैं और ऐसे मैंने अपने गोवरदिन जी को बनाया जैसे भी मुस्से बन पाया आप लोग कमेंट करके जुरूर बताईएगा आप लोगों को कैसे लगे वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजएगा वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजएगा और पगडी को मैंने थोड़ा सा डेकोरेट कर दिया था मेरे पास मोती की माला रख्यूए थी मैंने उसको लगा दिया और कुछ में पास सितारे रखे हुए थे मैंने उसको लगा दिया तो कुछ इस तरह से मैंने मुका शिंगार किया जितना भी मुझसे हो पाया